नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो रहने वाली काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि आज हमने लिया है sports का टॉपिक जहां से सवाल सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। यदि आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी इंडिया लेवल के एग्जाम की, चाहे आप तैयारी कर रहे हैं झारखंड के एग्जाम की, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। इंडिया लेवल के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जिस गेम की आज हम लोग बात करेंगे ये current affairs का टॉपिक है। 20 फरवरी से 23 फरवरी के बीच ये गेम खेला जाना है। तो यहाँ से सवाल, चूंकि ये इंडिया लेवल का गेम है इसलिए ये इंडिया लेवल के एग्जाम में पूछे जा सकती है, बहुत ज्यादा संभावना है। झारखंड के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें दो जो यहाँ पे खिलाड़ी हैं वो झारखंड के हैं जिनका चयन इसमें हुआ है। तो मैं हूँ विकास पाठक, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे। चलिए यहाँ पे किसकी बात करेंगे तो पहले उसको समझते हैं। SHAHEED VEER NARAYAN SINGH INDIAN DIVYANG T20 cup 2023, ठीक है। तो 20 फरवरी से 23 फरवरी के बीच होने वाला है। तो ये एक दिव्यांग क्रिकेट है जिसकी यहाँ पे चर्चा आज हम करने वाले हैं। देखिए हम लोग बात करें तो ये जो गेम है, ये जो टूर्नामेंट होने वाली है, ये करवाएगा कौन? तो आपको पता होना चाहिए differently able cricket council of India DCCI, full form भी कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये इसको करवाएगी। अब ये कैसे बनी होती है उस पर आगे हम लोग बात करेंगे, ठीक है, कि इसका निर्माण कैसे हुआ, कौन कौन सी इसमें बॉडी है जो आपके एग्जाम पर्पज से इंपॉर्टेंट है। हमने बोला कि ये 20 से तीस, 23 फरवरी के बीच जो है ये होने वाली है क्रिकेट, और छत्तीसगढ़ के रायपुर में ये होने वाली है। यदि हम लोग बात करें कौन से खिलाड़ी का चयन झारखंड से हुआ है, तो जामताड़ा के शमशेर का चयन इंडियन फाइटर्स में और रांची के मनीष कुमार का चयन इंडियन लीजन में हुआ है। अब यहाँ पे दो वर्ड आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए आपके मन में सवाल उठ रहा होगा ये इंडियन फाइटर्स इंडियन लीजन क्या है, तो इसको हम लोग चलिए बात कर लेते हैं। देखिए इसमें हुआ ऐसा कि इसमें जो यहाँ पे गेम होगा ना, तो इसमें चार टीमें खेलेगी। चार टीमें कौन कौन सी है, तो इंडियन फाइटर्स है, इंडियन लीजेंड है, रॉयल इंडियंस है और इंडियन सुल्तान है, जिसके कैप्टन के नाम हमने यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर लिख दिए हैं, तो आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। यदि हम लोग बात करें तो जैसा कि मैंने बोला कि चार टीमें हैं जिसमें से इंडियन लेजेंड में चयन हुआ है मनीष कुमार का, ठीक है। तो मनीष कुमार रहने वाले हैं रांची के, ये एग्जाम पर्पज से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सवाल आपके एग्जाम में कैसे पूछे जाते हैं, सवाल ये पूछा जाता है कि फलाना एक खिलाड़ी का नाम दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि कौन से खेल से संबंधित है, तो दिव्यांग क्रिकेट से संबंधित है। सवाल दूसरा पूछा सकता है कि इनका जो है रहने वाले कहाँ के हैं, तो रांची के रहने वाले, ठीक है। उसी प्रकार से जामताड़ा के हैं ये शमशेर, याद रखिएगा। तो मनीष कुमार का लिस्ट में नाम आप देख पा रहे हैं आठवां नंबर, ठीक है। आगे हम लोग बात करें तो इंडियन फाइटर्स में शमशेर का नाम आप देख सकते हैं ग्यारह नंबर में, ठीक है। तो हमने इतना देख लिया। अब हम लोग बात कर लेते हैं ये जो डीसीसीआई है, ठीक है, ये जो गेम करवाती है इसमें हमने दिव्यांग की बात करी, तो इसमें किस प्रकार के दिव्यांग हैं, तो सबसे पहले देखिए चार कैटेगरी है इसकी। सबसे पहले तो ब्लाइंड, जिनकी आंखें नहीं होती, मतलब जिनको देखने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। दूसरा है डिफ, जो बहरे होते हैं जिनके कान में प्रॉब्लम होती है। तीसरा है फिजिकली चैलेंज, किसी प्रकार से फिजिकली यदि वो चैलेंज है तो उनकी। और चौथा है जो व्हील चेयर की होती है। तो ये चार प्रकार के यहाँ पे गेम जो है ये होती है। सवाल ये उठता है आगे कि आखिर ये डीसीसीआई की हम लोग बात करें, इसके महासचिव कौन है? तो रवि चौहान है, याद रखिएगा। हमने आगे टीमों की बात करनी है यहाँ पे। देखिए चार टीमें हमने बोली, दो टीमें हमने दिखा दी, ये दो टीमें यहाँ पे और भी मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, टीम इंडियन सुल्तान और रॉयल कैप। यहाँ पे पूरी लिस्ट दी गई है, आप चाहो तो नोट कर सकते हो। आगे बढ़ने के पहले कुछ और भी महत्वपूर्ण जानकारी है। आप यदि बीएड की एग्जाम तैयारी कर रहे हैं, झारखंड बीएड की, तो ये बुक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चक्षु एस आर आर पब्लिकेशन की। और ये बुक आपको ऑफलाइन मार्केट में मिल सकती है और ऑनलाइन की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप जाके इसको परचेज कर सकते हो। 2000 से ज़्यादा इसमें प्रश्न आपको मिलने वाले हैं और पूरा सिलेबस कवर करवाया गया है। दो आपको प्रीवियस ईयर के प्रश्न भी इसमें करवाए गए हैं, ठीक है। तो टॉपिक वाइज है, बहुत अच्छी बुक है, आप जाके ले सकते हो। आगे हम लोग बात करें तो डीसीसीआई की हमने बात करी तो इसमें चार क्रिकेट संघ जो है भारत में, आ, मैंने बोला कि ये चार क्रिकेट संघ से मिलके बना है डीसीसीआई। कौन कौन सा है? तो सबसे पहला है यहाँ पे सीएबीआई, ठीक है, जिसे हम कहते हैं cricket association for blind in India, ठीक है, ये ब्लाइंड क्रिकेट करवाती है। दूसरा है Indian deaf cricket association IDCA, जो करवाती है डीप क्रिकेट। तीसरा है physically challenge cricket association of India, जो कराती है फिजिकली डिसेबल्ड क्रिकेट। चौथा है wheel chair cricket Indian association, जो करवाती है व्हील चेयर क्रिकेट। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।